हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता देती हूँ कि पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ चुका है और आप लोगों को जिन जिन लोगों का भी रोल रोल नंबर इनवैलिड बता रहा है तो मैं बता देती हूँ कि रोल नंबर के फोर डिजिट के पहले आपको ज़ीरो लगाना है। मान लीजिए आपका रोल नंबर है twenty twenty D E T और जो भी रोल नंबर है आपका वो आपने उस आपके उसमें लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है कि रोल नंबर के फोर डिजिट ही लेना है, twenty twenty D E T को हटा देना है, ठीक है ना। वन टू थ्री फोर आपका रोल नंबर है, तो क्या करेंगे, ज़ीरो लगाना है, zero one two three four ऐसे करके आपका रिजल्ट निकल जाएगा, ठीक है। मैंने ये सब वीडियोस बना दिया है तो भी आपको देखना नहीं है आप लोगों को। आप कभी-कभी कुछ चीज़ों को समझा करें कि कैसे करना है, खुद से करने की कोशिश किया करें, किसी पर डिपेंड नहीं रहें, ठीक है। मैंने आज आपकी हेल्प कर दी, कल फिर बहुत परेशान हो जाते हैं आप लोग, तो इसलिए प्लीज़ सेल्फ डिपेंड बने, क्योंकि पीएचडी और पीएचडी में रिसर्च करना थोड़ा सा टफ टास्क हो जाता है, सेल्फ डिपेंड होना, है ना, क्योंकि इसमें रिसर्च में बहुत वर्क रहता है। और फिर हाँ, एक बात और, कुछ लोगों का रिज़ल्ट एक दो नंबर से रुक रहे हैं, डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं, मतलब फेल हो रहे हैं, तो प्लीज़ वो उन सभी से रिक्वेस्ट है मेरी, या कि फिर जिनके बहुत अच्छे मार्क्स हैं उन्हें लगता है कि और अच्छे मार्क्स आ सकते थे, तो प्लीज़ आप लोग आंसर की के लिए बी को मेल करें। साथ ही साथ में उनमें ये भी लिखें कि ऑब्जेक्शन करने का भी टाइम दिया जाए, मतलब ऑब्जेक्शन मतलब आप आपत्ति दर्ज करने का टाइम दिया जाए, क्योंकि यदि आपने एक दो नंबर से आप चूक रहे हैं तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है आप लोगों को। या कि फिर आप जैसे मान लो आपके सिक्स टू या सिक्सटी फाइव या कि ऐसे कुछ मार्क्स हैं और सीटें बहुत कम हैं, तो एटलीस्ट आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे तो कहीं ना कहीं चांसेस हैं कि आपका हो सकता है। तो मैं तो सभी से यही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग जिनके नंबर कम हैं, एक दो नंबर से कम रह गए हैं, तो प्लीज़ आप लोग मेल करें और जो जो मैंने बताया है वैसे वैसे आपको करना है और आज ही करना है, है ना। कहीं ना कहीं कल तक जो है कुछ ना कुछ तो आ ही जाएगा रिस्पॉन्स। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग, मतलब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग यही होने वाला है कि जैसा जैसा कि मैंने सुना है कि जिन लोगों का नेट क्वालिफाई होगा वही पीएचडी दे पाएंगे। देखिए क्या होता है क्या नहीं होता, लेकिन आप लोग प्लीज़ ये काम ज़रूर कर लेना, क्योंकि एक दो नंबर या कि फिर आपके ज़्यादा नंबर भी आ रहे हैं तो भी आपको ऑब्जेक्शन एरेज करना चाहिए। और याद रखिए मेरे वीडियोस को केयरफुली देखा करें, अदरवाइज़ देखा ही ना करें, क्योंकि मेरी वीडियोस ऑथेंटिक रहती हैं, ठीक है ना, कोई इसमें हवाबाजी नहीं रहती है। केयरफुली सुनेंगे तो आपको कहीं ना कहीं फ्यूचर में काम आएगा। फ्यूचर मतलब जैसे आने वाले डेज़ में, ठीक है ना? क्योंकि आप लोग सुनते नहीं हैं वीडियोस को और कमेंट करने लगते हैं। मेरे मेरे इसमें वो सारी वीडियोस डली हैं जिनमें आपके डाउट्स क्लियर होंगे। तो प्लीज़ आप लोग वीडियोस देखें, क्योंकि आ, मैं मैं बिज़ी रहती हूँ, आप लोगों को आप लोग कमेंट्स को नहीं रीड कर पाती हूँ। आज मैं फ्री थी, इस वजह से मैंने रिस्पॉन्स दे दिया, अदरवाइज़ मेरे को टाइम नहीं मिलता है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियोस को केयरफुली देखा करें, नहीं देखना तो नहीं देखें, है ना, इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बस यही है कि आप लोग को सही इन्फॉर्मेशन चाहिए तो देख सकते हैं, अदरवाइज़ व्यू व्यू साइट जिंदाबाद, है ना, व्यू की साइट पे भी आप विजिट करते रहें, वहाँ से भी इंफॉर्मेशन गेन करते रहें। चलिए आज आज हम टॉपिक में बात करेंगे कि how to download consent letter for guide. Consent letter वो होता है जिसमें गाइड की सहमति होती है कि हाँ ये रिसर्च स्कॉलर हमारे साथ काम आ, हमारे साथ मतलब हमारे अंडर में रिसर्च कर सकता है, हम उसके टॉपिक से सहमत हैं, ठीक है। और क्योंकि हर एक यूनिवर्सिटी का अलग अलग कंसर्न लेटर होता है, कुछ यूनिवर्सिटी एनओसी लेती हैं, कुछ यूनिवर्सिटी मतलब आरएसी के टाइम में एनओसी लेती हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ कंसर्न लेटर लेती हैं, वैसे मोस्टली तो कंसर्न लेटर ही कहा जाता है। ये आरएसी और आरएसी मतलब रिसर्च एडवाइजरी कमेटी या या कि फिर इसे इंटरव्यू भी कहते हैं। तो इसमें ये बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। यदि आपका आपके पहले ही गाइड मतलब कि फ़िक्स है कि मेरे गाइड पहले से चूज़ कर लिया आपने, आपका टॉपिक भी फिक्स मतलब टॉपिक भी क्लियर कर लिया, क्योंकि गाइड मिल गया तो एटलीस्ट आपको टॉपिक तो क्लियर हो ही जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपके हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव परसेंट चांसेस हो सकते हैं आपके सिलेक्शन होने के। वही तो बोलते हैं ना, रिसर्च पोटेंशियल बोलते हैं शायद उसको। मैं आपको आरएसी के लिए बता दूंगी कितने फाइव पॉइंट्स फोर या फाइव पॉइंट्स है जिसमें पच्चीस पच्चीस नंबर के होंगे। तो इसमें यही है कि कितना अवेयरनेस है इसके लिए, है ना, कितना अवेयर है अपने रिसर्च टॉपिक के लिए, गाइड के लिए, सब चीज़ें बहुत मायने रखती हैं जो कि आपको नंबर दिलाती हैं, ठीक है। तो आपको ये काम करना है, कंसर्न लेटर और एनओसी। एनओसी मतलब नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, मतलब आप आ, कि गाइड गाइड ऐसे एनओसी के लिए वो कर देगा, साइन कर देगा उसमें, यही होता है एनओसी और कंसर्न लेटर। चलिए अपन देखेंगे how to download consent letter for guide. तो वैसे बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी ने अभी जारी नहीं करा है कंसर्न लेटर, लेकिन जो मुझे पता है है ना, वो मैं बता रही हूँ। जब जब वो कंसर्न लेटर व्यू की साइट में वो करेगा, मतलब अपलोड होगा, तो आप लोग देख लेना, या कि फिर वहाँ पे लिखा रहता है किस इस ऑर्डिनेंस में मिलेगा। एक ऑर्डिनेंस फोर्टीन चलता है यू में और ऑर्डिनेंस इलेवन चलता है, ठीक है? और भी चलते हैं जो कि मुझे अभी रिकॉल नहीं हो पा रहे हैं। तो आप लोग जो है जैसे ही वो वो करेंगे मतलब आरईसी के लिए नोटिफाई करेंगे व्यू के साइट में तो वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देंगे कि इस ऑर्डिनेंस से आप ये कंसल्ट लेटर डाउनलोड करें क्या क्या चाहिए, सारे डॉक्यूमेंट मतलब सब कुछ बताएगा वो, है ना? जो आपका नोटिफिकेशन आएगा, अधिसूचना जो आएगी फॉर आरईसी के लिए, आप लोग घबराएँ नहीं, गाइड की लिस्ट जारी हो जाएगी, जारी नहीं होती लेकिन जो आप लोग आसपास रहते हैं भोपाल के दी कॉलेज में जानते हैं तो आप जो है ज़रूर अपना कंसल्ट लेकर लेटर ले, ले जा करके आप बात कर लें सर से। जैसे एक हमारी सब्सक्राइबर हैं वो एमएलबी में उन्होंने एमएससी करा है तो कहीं ना कहीं उनके चांसेस हैं कि एमएलबी के कोई भी प्रोफेसर के अंडर में वो काम कर सकती हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे, एक बार मैं दो तीन बार बोल चुकी हूँ how to download consult letter, तो आप फाइनली देख लेते हैं, ठीक है। हम टाइप करेंगे कंसर्न, एक मिनट, कंसर्न लेटर फॉर, एक मिनट, लेटर, एक मिनट, ये तो हिंदी में आ रहा है, एक मिनट, एक मिनट, हाँ आपको ये टाइप करना है, एक मिनट, ये concern letter for PhD guide Barkatullah university, ऐसे ही आप लोग टाइप कर देना, मैं बार बार कह रही हूँ, ठीक है, आप लोग अच्छे से सुन लो और फिर आपको यहाँ पे आना, ये देखिए पीडीएफ में आ जाएगा ऐसा, यहाँ पे आप टैप करेंगे। वैसे ये आ, वैसे ये पीसी में ही खुलता है, मोबाइल पे नहीं ओपन होता है, तो यदि जिनके पास पीसी है तो वो पीसी पे खोल लें, और जिनके पास लैपी है तो लैपी में खोल लें, ओपन कर लें। और क्योंकि मैंने तो पीसी से खोला है, यहाँ से ओपन नहीं होगा, बस आप क्लिक करते जाओगे, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, पीसी से डाउनलोड हो गया, हो जाएगा ईजिली यहाँ से। और ये है इसका, ये एक मिनट, ये है, ये ये है पूरा वो, हम इमेज में देख लेते हैं, ठीक है ना। चलिए इमेज में ही टाइप कर लेते हैं, ये इमेज हो गया, इस पे हम टाइप कर लेते हैं। पहले हमने ऑल में करा था तो ये आया, इमेज में टाइप कर लेते हैं, टैप कर लेते हैं, ये हमने टैप कर लिया। ये कुछ, ये देखिए कुछ ऐसा रहेगा। मैं इसको ओपन अच्छे से करके दिखाती हूँ, एक मिनट। ये देखिए मैंने पीडीएफ के रूप में पहले से ही डाउनलोड कर लिया है, ठीक है ना, जो कि मैंने किससे किया है, पीसी से किया था, वो वैसे डाउनलोड नहीं हो पा रहा था। तो चलिए ये है, ये देखिए साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ B U Bhopal concern letter, ठीक। ये बरकतुल्ला का पूरा एड्रेस है। आप जो है, हाँ एक बात और बता रही हूँ, जिन जिन लोगों के भी पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम के रिजल्ट कुछ बेकार आ रहे हैं तो इनके इन साइट में से किसी भी साइट में आप वो कर सकते हैं, मैसेज मतलब मेल कर सकते हैं, या कि फिर मेन मेन जो बी यू की साइट है उससे आप मेल कर देना, मेल आईडी से, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, नेम है ना, सब्जेक्ट, फैकल्टी और कहाँ कहाँ वर्क, मतलब कहाँ वर्क कर रहे हैं, है ना, पूरा एड्रेस रहेगा सर का, और किस पोस्ट में है, प्रोफेसर हैं कि असिस्ट एसोसिएट प्रोफेसर हैं या कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। इनमें यही होता है, असिस्टेंट प्रोफेसर में शायद सिक्स होते हैं, प्रोफेसर में एट होते हैं, मतलब एट स्कॉलर वर्क कर सकते हैं किसमें, प्रोफेसर्स में। और असिस्टेंट प्रोफेसर में क्या होता है, सिक्स लोग वो कर सकते हैं, मतलब सिक्स स्कॉलर ही अंडर में वर्क वर्क कर सकते हैं, ठीक है ना। एसोसिएट प्रोफेसर के अंडर में फोर लोग कर सकते हैं। ये आपका ये हो गया। ये ये जो लेटर है वो आप लेके जाएंगे अपने गाइड के पास, वो अपना पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन ऐसे भर के देगा, ठीक है ना। यदि प्राइवेट कॉलेज है तो यहाँ पे यस देगा और नहीं है तो नो देगा। प्राइवेट कॉलेज अंडर कोड ट्वेंटी एट के अंतर्गत आता है या नहीं, है ना, ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं। बाद में जब आपका असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी आती है तो उसमें फिर प्रॉब्लम जाती है पीएचडी के टाइम में, ए, मतलब जब आपकी पीएचडी की डिग्री अपन जब दिखाते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं फिर प्रॉब्लम आ जाती है। इससे अच्छा यही है कि आप पहले से ही सब चीज़ें जो यूजीसी के नॉर्म्स कहते हैं उसके अकॉर्डिंग ही आप सारा सारे काम कीजिए। क्यों? क्योंकि हम पीएचडी में इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, एटलीस्ट तो कुछ ना कुछ तो उसमें चीज़ें ऑथेंटिक होनी चाहिए, रखनी चाहिए। चलिए ये देखिए, अंडर ऑर्डिनेंस इलेवन है ना, under central ordinance eleven concern letter है ये। अब यहाँ पे आपका जो गाइड है वो मेल लिखेगा, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, पिन कोड नंबर, है ना, टेलीफोन नंबर जो भी है उनका। हाँ ये देखिए एड्रेस भी लिखेंगे, सिटी भी लिखेंगे, पिन कोड ये भी लिखेंगे, ठीक है, परमानेंट एड्रेस। अब ये देखिए ये आ गया है total number of PhD student register under your supervisor, ठीक है ना, सुपरवाइज़र के अंतर्गत कितने स्टूडेंट्स वर्क कर रहे हैं। यदि आपका गाइड प्रोफेसर है, मतलब आपका गाइड प्रोफेसर है तो पूरे आठ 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 लोगों को करा सकता है रिसर्च। यदि आपका गाइड असिस्टेंट प्रोफेसर है तो सिक्स लोगों को करा सकता है। यदि आपका गाइड एसोसिएट प्रोफेसर है तो फोर लोगों को, को करा सकता है। थोड़ा बहुत इसमें वो वो हो सकता है क्योंकि मुझे ऑर्डिनेंस इलेवन का तरीके से रिकॉल नहीं हो हो पा रहा है कि असिस्टेंट एसोसिएट या असिस्टेंट प्रोफेसर के अंडर में कितने लोग काम कर सकते हैं, ठीक है। तो वैसे तो आठ लोग करते हैं प्रोफेसर के अंतर्गत। एक बात और, यदि आपके सर मतलब जो भी गाइड है प्रोफेसर हैं, है ना, तो अच्छी बात है, नहीं है तो कहीं ना कहीं उनका मतलब आपको सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। और ये जो है जाएगा किसके पास, जब आप आर ए सी में जाएंगे, अपीयर होंगे, तब आपके पास ये होना चाहिए, गाइड से सारी इन्फॉर्मेशन लिखी रखनी चाहिए होगी, मतलब आपके पास होना चाहिए। एक दो दिन पहले भी करा लो, ऐसा नहीं है कि उसी जो आर ए सी के दिन ही कराओ, लेकिन ये सब कुछ पहले से क्लियर रहना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे सिग्नेचर होगा, नेम होगा, सील ज़रूर लगवा लेना, और प्लेस एंड डेट, ठीक है। और ये सब, ये देखिए, देखिए, हाँ हाँ, ये देखिए, प्रोफेसर आठ, एसोसिएट प्रोफेसर, हाँ, एसोसिएट प्रोफेसर सिक्स और असिस्टेंट प्रोफेसर फोर, क्योंकि मैंने पहले गलत बता दिया था कि असिस्टेंट प्रोफेसर सिक्स है ना, ये गलत बताया था मैंने, जो कि आप देख सकते हैं, ये है उनका वो। तो आप लोग जो भी गाइड चूज़ करना सही चूज़ करना, है ना, रिसर्च सेंटर भी सही चूज़ करना। और मैं अपडेट मतलब अपडेट देती रहूँ, या फिर व्यू की साइड से भी आप देख सकते हैं। आप इनको भी मेल करना, इनको भी मेल करना, इनको भी मेल करना, मतलब जितनी भी व्यू की व्यू का मेल आईडी जानते होंगे, ईमेल आईडी, सभी को मेल करना है आपको, वो पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम के रिजल्ट के लिए, जो भी आपके आंसर की नहीं आई है, आपत्ति, ऑब्जेक्शन, आपत्ति लगाने का नहीं दिया है उन लोगों ने, तो आप लोग करें, है ना। ये कंसर्न लेटर है और ये कंप्यूटर से ही डाउनलोड हो रहा था मेरे उसमें, आप लोग किसे मुझे नहीं पता कि कैसे डाउनलोड होता है, ठीक है। तो ये आप देख लेना और डाउनलोड कर लेना। और वैसे तो व्यू तो अपलोड करेगा ही, या कि भी मेंशन कर देगा कि आ, कैसे डाउनलोड करें, ठीक है। एंड सभी को।